Hello students, this is the video number 6 of magnetic effect of currents. बेटा इसके पहले हम लोगों ने बायो सेवर्ट्स लॉ देखा था और उसका एप्लीकेशन भी हमने देखा था। उसमें हमने क्या है कि स्ट्रेट वायर और करंट कैरिंग लूप की वजह से मैग्नेटिक फील्ड का हमने कैलकुलेशन किया था और डायरेक्शन को भी हमने फाइंड आउट किया था। ठीक है बेटा जी, तो मैग्नेटिक फील्ड को हमने बायो सेवर्ट की हेल्प से कैलकुलेट किया था, जो पिछली वीडियोज में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। अब मैं आपको नोट में एक चीज़ एक्सप्लेन करूंगा, इसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा, जिससे कि आपको कॉन्सेप्ट आगे वाला क्रिस्टल क्लियर हो। हम लोग क्या है कि यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक नोट हमने डाला है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में हमने दो लॉज पढ़े थे। कौन कौन से? एक कूलम्स लॉ पढ़ा था हमने और गॉसेस लॉ पढ़ा था हमने। कूलम्स लॉ और गॉसेस लॉ, इन दोनों की हेल्प से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन किया था। जो आपका ट्रेडिशनल मेथड था, कूलम्स लॉ की हेल्प से भी हमने इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन किया था, K Q by R square करके वो हमने निकाला था electric field due to point charge, due to line charge, due to charge sheet, तो बहुत सारी चीज़ों की, तो कूलम्स लॉ की हेल्प से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन किया था। बाद में उसी इलेक्ट्रिक फील्ड का जो कैलकुलेशन है, एक हमने शॉर्ट मेथड से एक ऑल्टरनेटिव मेथड में निकाला, उसे बोलते हैं गॉसेस लॉ। और गॉसेस लॉ क्या है आपको पता है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, कि जो फ्लक्स को लेकर के हम आगे बढ़े थे कि हमने एक क्लोज सरफेस लिया, उस क्लोज सरफेस पर हमने जो है फ्लक्स कैलकुलेट किया और आपने पूरे के पूरे क्लोज सरफेस पर उसको आपने इंटीग्रेट करके वहां से इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन कर लिया आपने। तो आपको जब भी आप गॉसेस लॉ लगाते थे तो आपको गॉसियन सरफेस बनाना पड़ता था, क्लोज सरफेस। इसके बाद आप गॉस लॉ को अप्लाई करते थे और फिर आगे बढ़ करके वहां से अलग अलग केसेस में आपने इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन किया था। ये सब चीज़ें आपको याद होगी। बिल्कुल सिमिलर वे में हम लोग मैग्नेटिक फील्ड के केस में भी देर आर टू लॉज, हम दो लॉज पढ़ते हैं। पहला लॉ आपका है मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नो मैग्नोस्टैटिक में जो है क्या होता है मैग्नेटिक वाले केस में, तो इसमें जो है मैग्नेटिक फील्ड के कैलकुलेशन के लिए अगर कोई मान लो करंट कैरिंग वायर है, अपने आसपास क्या बना रहा है, मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, तो उस मैग्नेटिक फील्ड के कैलकुलेशन के लिए हमने बायो सेवर्ट्स लॉ की हेल्प लिया था और उसको हमने एक्सप्लेन किया था। और मैग्नेटिक फील्ड और दूसरा क्या है, और यही मैग्नेटिक फील्ड के कैलकुलेशन के लिए एक दूसरा लॉ है, उसे बोलते हैं एम्पियर सर्किटल लॉ। एम्पियर जो है साइंटिस्ट का नाम है, इन्होंने भी क्या है एक सिंपल मेथड दिया कि जिससे कि आप आ, किसी भी करंट कैरिंग वायर के आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है उसको आप कैलकुलेट कर सकते हो with the help of Ampere circuital law. तो एम्पियर सर्किटल लॉ भी क्या है, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू को ही कैलकुलेट करेगा, जैसे बायो सेवर्ट्स करता है। जैसे गॉसेस में आपने कूलम्स लॉ पढ़ा था, वहां भी आपने इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन देखा था और बाद में आपने गॉसेस लॉ की हेल्प से भी क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन देखा था।
तो हम, हमें पढ़ना है एम्पियर सर्किटल लॉ पढ़ना है और देखना है कि एम्पियर सर्किटल लॉ का हम यूज करके कैसे मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट करते हैं। ठीक है बेटा जी। और आपको पता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक में जो आपका गॉसिस, जो गॉस, जो गॉसिस लॉ था उसके बारे में आप जानते हो कि गॉसेस लॉ क्या था इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, कि closed integral E dot D A, शायद आपको याद होगा, तो इज इक्वल टू क्या होगा बेटा जी, जो चार्ज एनक्लोज्ड होगा Q enclosed upon epsilon naught, ये आपका गॉसेस लॉ था। यहाँ से आप लोग इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन करते थे फॉर अ क्लोज सरफेस के लिए, है ना, गॉसियन सरफेस आप बनाते थे। अब एम्पियर सर्किटल लॉ में भी क्या है, हम मैग्नेटिक फील्ड का, अ, कैलकुलेशन करेंगे। और यहाँ पर जो एम्पियर्स ने फॉर्मूला दिया था वो दिया था, बिल्कुल सिमिलर दिया था, क्या कि यहाँ पर क्लोज्ड ये लिया था इन्होंने मैग्नेटिक फील्ड, देखो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ पर आपका सरफेस एरिया है, डीए क्या है, जो सरफेस एरिया है, क्लोज सरफेस एरिया है। यहाँ पर सरफेस एरिया नहीं बनेगी, यहाँ पर बनेगा लाइन, डीएल बनेगा, लेंथ बनेगा। दोनों में फर्क आप समझ गए होंगे, यहाँ पर डीए, यहाँ पर डीएल, डीएल का मतलब सिंपल यहाँ, सिंपल यहाँ पर लेंथ आएगा। तो B dot DL is equal to ये आया था कि mu naught into I in, in का मतलब एनक्लोज्ड करंट, यहाँ पर चार्ज की वैल्यू आई थी और यहाँ पर आ गया आई इन। तो ये आपका है एम्पियर सर्किटल लॉ का फॉर्मूला, कैसे बनेगा बताता हूँ आपको। तो बिल्कुल सिमिलर ही है, यहाँ पर आपका सरफेस इंटीग्रल है, ये यहाँ पर सरफेस को इंटीग्रेट करते हो, यहाँ पर ये लाइन इंटीग्रल है, लेंथ को इंटीग्रेट करते हो। इसका ये मतलब हुआ कि ग-, जब आप गॉसेस लॉ पढ़ते हो तो आप क्या बनाते हो, आप जो सरफेस बनाओगे वो गॉसियन सरफेस बनाओगे, और जब आप एम्पियर लॉ पढ़ोगे तो उस टाइम पे आप जो है कि जो आप जो क्लोज, अ, अ, सरफेस नहीं बनाओगे, आप एक लूप बनाओगे, क्लोज लूप, क्योंकि क्लोज लूप में ही आपका लाइन आएगा, लेंथ आएगी। सरफेस आप गॉसेस लॉ में सरफेस बनाते हो, यहाँ पर आप सरफेस नहीं, यहाँ पर लाइन बनाओगे। देखते हैं कैसे हम आगे बढ़ेंगे। स्टेटमेंट की बात हमने यहाँ पर कर ली है, स्टेटमेंट तो पढ़ने के बाद आपको समझ में आएगा ही आएगा, पहले हम सिचुएशन लेके उसको हम लोग एक्सप्लेन कर ले रहे हैं। मान लो हमारे पास कई वायर्स हैं, जैसे आपने देखा था कि जैसे आपसे मैंने कहा था ना, इसमें गॉसेस लॉ में क्या कहा था, मान लो यहाँ पर कोई चार्ज Q1 है, यहाँ पर कोई चार्ज Q2 है, यहाँ पर मान लो Q3 है, यहाँ पर Q4 है, है ना, और हमने एक गॉसियन सरफेस बनाया, मान लो क्लोज गॉसियन सरफेस हमारा ऐसे बना। ये, ये आपका सर्कल नहीं है, ये, ये आपका स्फीयर है। गॉस के केस में आप स्फीयर लेते हो।
तो बताइए आपका क्या बनेगा? अगर इस पॉइंट पर आप क्या निकाल, अगर इस पॉइंट पर आप इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन करना चाहते हो गॉसियन सरफेस बना करके, तो इस पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा due to all charges, Q one, Q two, Q three, Q four, जितने भी चार्जेज हैं सराउंडिंग में सबकी वजह से इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा। ये तो मैं आपको पहले बता चुका हूं कि यहाँ पर जो ई आया है ड्यू टू ऑल चार्जेज, लेकिन जब आप इसको इक्वेट करोगे और राइट साइड में जब लिखोगे तो सिर्फ क्या लिखोगे, क्यू एनक्लोज, जो चार्ज इस सरफेस के अंदर एनक्लोज्ड है उसको यहाँ लिखते हो, अपॉन एप्सिलॉन not करते हो। ऐसा मैंने आपको पढ़ाया था। यहां भी देखो क्या है, अब यहां पर जो है हमें मैग्नेटिक, हम, हमें करंट कैरिंग वायर लेना है, यहां पर चार्ज का तो रोल है नहीं हमारे पास। मान लो हमारे पास चार वायर्स हैं मान लो, अब हम कैसे रखेंगे उनको, देखो एक वायर मान लो हमारा ऐसे है, ये, ये वायर है आपका। वायर का मतलब क्या हुआ, मान लो इसमें I one current flow कर रहे, वायर ऐसा क्यों दिखाया है, डॉट का मतलब वायर ऊपर की तरफ जा रहा है, अंदर से आया हुआ ऊपर की तरफ जा रहा है, वर्टिकल रखा हुआ है, करंट भी ऊपर जा रही है। डॉट का मतलब I one current कहाँ है, ऊपर की तरफ है, थ्री डी में है, समझने की कोशिश करोगे और आप समझ पाओगे। अच्छा, दूसरा वायर हमने लिया यहाँ पर, इसको हमने क्रॉस कर दिया, इसमें करंट हमने माना आई टू है। अब बताओ करंट I to कहाँ जा रही है, ये करंट I to जो है इनवर्ड जा रही है, वर्टिकल रखा हुआ है, प्लेन पर वर्टिकल वायर रखा हुआ है और ये करंट इनवर्ड जा रही है। मान लीजिए हमने दूसरा वायर लिया, इसमें भी दूसरा वायर लिया, इसमें करंट मान लो I three flow कर रही है, वो आउटवर्ड हो रही है। मान लो हमने, जो हमने फोर्थ वायर लिया वो मान लो हमने यहां लिया, इसमें हमने क्रॉस कर लिया ऐसे फॉर सिंप्लिसिटी, और करंट आपको दिखाया हमने I four, I four current किधर है आपको पता है, डायरेक्शन हम करंट के लिए बता रहे हैं, तो ये फील्ड की डायरेक्शन नहीं है, ये करंट बना रहा हूं मैं, वायर रख रहा हूं, एक वायर यहाँ रखा हुआ है, एक वायर यहाँ रखा हुआ है, दूसरा तीसरा यहाँ रखा है, चौथा वहाँ, लेकिन रखा कैसे है उसको बता रहा हूँ। आई फोर करंट कहाँ इनवर्ट जा रही है। इस प्रकार सराउंडिंग में बहुत सारे वायर्स जिसमें करंट फ्लो कर रही है ऐसे रखे हुए हैं, ठीक है ना, ओके। अब हमने क्या किया, रैंडम एक सर्कुलर लूप बनाया, रैंडम शेप और साइज का, कोई आपको शेप से लेना देना नहीं, सर्कुलर शेप ही हो, रैंडम आपने ऐसे, ये आपका क्या ये सरफेस बनाया आपने, क्या ये सरफेस है? नहीं, ये लूप है, एक वायर से बन, एक लूप बनाया आपने जिसमें सिर्फ लेंथ आने वाली है, सरफेस नहीं है, ठीक है बेटा जी। अपने मन से रैंडम आपने एक क्लोज लूप बना दिया और इस क्लोज लूप को बोलते हैं एम्पीरियन लूप या एम्पियर्स लूप, एम्पीरियन लूप। जैसे वहां पर क्या है, गॉसियन सरफेस बोलते थे, यहां पर बोलेंगे लूप को एम्पीरियन लूप। इस बात को अगर आप समझ गए होगे तो मैं आगे बढ़ूंगा, ठीक है बेटा जी। अब इसको आपने क्लोज कर दिया, I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो। मान लो इस एम्पीरियन लूप जो आपने अपने मन से बनाया है, रैंडम आपने बना दिया, डरने की बात नहीं है, बाद में बताऊंगा कैसे बनता है, अभी आपने रैंडम बना दिया।
फिर आपने कहा कि सर मान लो यहाँ पर कोई पॉइंट पी है, इस पॉइंट पी पर हम मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो इस पॉइंट पी पर मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू होगी वो सिर्फ क्या इस क्लोज लूप के अंदर जो करंट है उसी की वजह से होगी। आपको पता है कि करंट कैरिंग वायर क्या है, मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। तो P पॉइंट पर जो भी मैग्नेटिक फील्ड होगा due to the all currents, जो लूप के अंदर है उसकी वजह से भी है और जो लूप के बाहर है उसकी वजह से भी है। मतलब इस पॉइंट पर जो मान लो बी नेट मान लो ऐसे मिला आपको, ये आपका मान लो बी नेट है, रैंडम ले लिया, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, ये आपका बी नेट है। तो ये जो बी नेट आपको मिलेगा, ये बी नेट क्या है, due to all current, due to all current inside and due to क्या बनेगा, ड्यू टू ऑल करंट, ये इनसाइड एंड आउटसाइड वायर्स, जो भी इनसाइड है आउटसाइड करंट सबकी वजह से आपका बी नेट मिलेगा। तो अगर इस पॉइंट पर बी का कैलकुलेशन किया जाए तो एम्पियर ने बताया क्या किया उन्होंने, उन्होंने कहा कि भाई ऐसा करो आप कि यहाँ पर एक छोटा सा ये जो लूप आपने बनाया है इस लूप में आप एक छोटा सा एलिमेंट कट कर लो ऐसे, और इस लूप को मानो कि ये आपका डीएल है। गॉसियन, गॉसियन के केस में आप डीएस एलिमेंट आप कट करते थे, यहाँ पर आप डीएल एलिमेंट आपने कट किया, और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्या है आपका, है बी है, ठीक है ना। ये उन्होंने कहा कि भाई जहाँ पर आप फील्ड निकाल रहे हो वहाँ पर छोटा सा एलिमेंट डीएल कट कर लो, और जो बी नेट है वो तो आपको मान लो आपने एज्यूम कर लिया कि बी नेट आपका ड्यू टू ऑल, अ, वायर्स होगा ही होगा। तो उन्होंने बताया कि क्या बनेगा फार्मूला, ये जो बी नेट है इस पॉइंट पर और जो डीएल है इन दोनों का डॉट लो, तो क्या बनेगा आपका B dot DL, B dot DL. ये बताया था एम्पियर ने कि जो आपने एम्पीरियन लूप बनाया है उस लूप पर जिस पॉइंट पर आपको मैग्नेटिक फील्ड का कैलकुलेशन करना है वो पॉइंट आप सिलेक्ट कर लो और एक एम्पीरियन लूप बनाओ। जो एम्पीरियन लूप जो है उस पॉइंट से होता हुआ जाएगा, रैंडम शेप का हो सकता है, लेकिन जिस पॉइंट पर आप फील्ड को कैलकुलेट करने चाहते हो उस पॉइंट से क्या है आपका ये जो, उम, अ, लूप है पास होना चाहिए। तो आपने कहा कि अब पास हो गया तो वहां पर एक छोटा सा एलिमेंट कट कर सकते हो आप, तो बी हो गया और आपका डी एल है, तो बी डॉट डी एल जो होगा, अगर इस पूरे बी डॉट डी एल को पूरे क्लोज लूप में जो लूप आपने बनाया इसको इंटीग्रेट कर दें अगर क्लोज्ड लूप ऐसे, तो ये हो जाएगा mu naught into I in. यहां पर जो करंट आप ले रहे हो ये current due to the enclosed loop, वो वही करंट लोगे जो इसके अंदर एनक्लोज्ड है, बाहर वाली करंट आप नहीं लोगे। आई इन में आई फोर I three नहीं आने वाला है, लेकिन यहां पर जो बी है ना वो बी फील्ड, बी जो है magnetic field due to all currents. ऐसा मैंने आपको गॉसिस लॉ में भी एक्सप्लेन किया था। अब ये, ये स्टेटमेंट दिया था किसने, एम्पियर ने। इसकी एप्लीकेशन देखोगे तो आपको और भी समझ में आएगा। I think इस बात को समझ पाए आप मैं क्या बोलना चाहता हूं। और जो आपका आई इन है वो I one और प्लस आई टू है, ठीक है बेटा जी। अब I N, I इन की वैल्यू क्या होगी, क्या I one plus I two हम डायरेक्ट लिख सकते हैं? आई इन कितना है, एक I one है एक आई टू है। अगर I one और आई टू दोनों की डायरेक्शन सेम है तब तो हम I one plus I two लिख देंगे आई इन इक्वल टू, लेकिन यहां पर डायरेक्शन क्या है, डिफरेंट है। क्या है बेटा, डायरेक्शन क्या है, डिफरेंट है, ठीक है बेटा जी। याद रखिए जब आप क्लोज लूप बनाओगे तो इस क्लोज लूप की डायरेक्शन आप अपने मन से डिसाइड कर लो। मान लो आपने ऐसे मान लिया, क्लोज लूप बनाया तो आपने खुद एज्यूम कर लिया कि जो हमने लूप बनाया है उस लूप की डायरेक्शन को हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है बेटा जी। और लूप के अंदर जो करंट है कुछ इनवर्ड होगी कुछ आउटवर्ड होगी, कुछ लूप के अंदर जाती हुई दिखाई पड़ेगी कुछ आउटवर्ड दिखाई पड़ेगी। तो एक, एक को लेंगे पॉजिटिव एक को लेंगे नेगेटिव। तो आप क्या करो, जो आपका ये लूप है इस लूप के अलोंग अपना कर्ल फिंगर करो तो थंब आपका ऊपर जाएगा। जो लूप आपने इमेजिन किया हुआ है एम्पीरियन लूप, उसके अकॉर्डिंग क्या आप जिस उस डायरेक्शन उसकी मान लिया उधर क्या आप उसके अलोंग आप क्या अपना कर्ल फिंगर करो तो आपका जो थंब ऊपर जाएगा। इसका ये मतलब हुआ कि इस लूप के हिसाब से जो करंट ऊपर जा रही है उसको हम पॉजिटिव लेंगे और जो इनवर्ड जा रही है उसको हम निगेटिव लेंगे। I think मेरी बात आप समझ पाए। लूप बना करके आप लोग एज्यूम कर लिया करो। तो ये आपका I one आपका पॉजिटिव होगा, आई टू आपका नेगेटिव होगा। तो अगर हम यहां लिखते हैं closed integral B dot D L is equal to mu naught I in की वैल्यू क्या होगी, I one को आप लोगे पॉजिटिव और आई टू को आप लोगे निगेटिव। दोनों को सम करते हैं लेकिन एक, एक पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हमने क्लोज लूप बनाया हुआ है उसकी डायरेक्शन ये दिखाई पड़ रही है, इसके अलंग आपने अपना कर्ल फिंगर रोटेट किया, थंब आपका ऊपर चला गया, तो आपने इसको ले लिया पॉजिटिव, इसको ले लिया नेगेटिव। I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो। अगर एक बच्चा चाहता है कि हम ये जो क्लोज लूप हमने बनाया है उसकी डायरेक्शन हम उल्टा बनाएंगे ऐसी, तो अगर उसने आपने उल्टा डायरेक्शन अपने मन से बना दिया, एज्यूम कर लिया, जब भी क्वेश्चन करोगे लूप की डायरेक्शन को अगर आपने एज्यूम कर लिया तो उसी के हिसाब से आप I one I to के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करोगे। अगर आपने रिवर उल्टा ले लिया आपने क्लॉकवाइज, तो आप अपने कर्ल को आपने क्लॉकवाइज घुमाना था और आई टू बन जाना था पॉजिटिव, आई, I one बन जाना था नेगेटिव, बस इतना ही है पॉजिटिव नेगेटिव है। और ये, ये आपका बन जाएगा एम्पियर्स लॉ। I think आप लोग इस बात को समझ गए, बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो the, the law state that the line integral, अब इसे क्या कर लाइन, अब देखो इसे क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक फील्ड को हम लेंथ पर इंटीग्रेट कर रहे हैं, जिसे बोलते हैं line integral of magnetic field. इसे क्या बोलेंगे, line integral of magnetic field. Magnetic field को इसी लेंथ पर हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो इसे बोलते हैं line integral of magnetic field ठीक है बेटा जी, magnetic field around any closed path, any close पूरे के पूरे पे, any close is equal to the mu times the current I through the area bounded by the closed path. जो इस क्लोज, क्लोज पाथ के अंदर जो करंट बाउंडेड है उसके उन दोनों को म्यू टाइम्स होता है, मतलब I one plus I two into mu कर देंगे। अब I one I to कब नेगेटिव होगा कब पॉजिटिव होगा ये आपको, अ, लूप को बना के देखना है। ये चीज़ मुझे बतानी थी आपको, I think आप समझ गए क्योंकि ये मेन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। इसके बाद मैं इसके एप्लीकेशन को लूंगा और आप देखेंगे कि एम्पियर लॉ का यूज करके हम किसी भी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का कैलकुलेशन कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, जिस पॉइंट पर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है उस पॉइंट को रेफरेंस लेकर के एक एम्पीरियन लूप बनाओगे और उस एम्पीरियन लूप पर ही भी, उस एम्पीरियन लूप पर ही वो पॉइंट आना चाहिए, ठीक है ना। अब जब जो भी केसेस लेंगे तो आपको रैंडम एम्पीरियन लूप नहीं बनेगा, आपको सिमेट्रिकल बनेगा। तो अगर कोई आपसे पूछता है क्या एम्पीरियल, क्या Ampere circuital law any close path के लिए, क्लोज लूप के लिए, अ, अप्लीकेबल है, कहोगे यस। लेकिन हमारे, अ, जो हमारे सिलेबस में है वो मैक्सिमम आपको ऐसा मिलेगा कि एम्पीरियन लूप आपका सिमेट्रिकल होगा, तो आपको डरने की नीड नहीं होगी। आप बी और डी एल के बीच में एंगल कैलकुलेट कर सकते हो, क्योंकि बी डॉट डी एल है तो क्या बनेगा, B D L into cos theta बनेगा। तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बी और डी एल के बीच का एंगल निकालना, इसलिए क्या है कि सिमेट्रिकल होगा तो एंगल आप बड़े आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। तो हम आते हैं एप्लीकेशन वाले पार्ट पे। स्टेटमेंट आप समझ गए होंगे, ये एम्पियर लॉ बिल्कुल गॉस लॉ के, गॉसेस लॉ के सिमिलर है, ठीक है बेटा। तो हम अगले कॉन्सेप्ट में आते हैं, ओके। अब देखो बेटा, एक छोटा सा प्रूफ है, मतलब इसको, इसका ये प्रूफ है कि बी डॉट डी एल ये mu naught into I N के बराबर ही होगा, ठीक है ना। इसका प्रूफ देख लेते हैं हम। अभी बायोट सेवर्ट में हमने देखा था कि अगर हमारे पास क्या है, इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर है, तो अगर हम उसके मान लो कि आर डिस्टेंस पे अगर हम जा करके यहाँ पर इस पॉइंट, यहाँ पर कोई पॉइंट पी है, हम निकालते हैं मैग्नेटिक फील्ड, तो मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू यहाँ आएगी वो जो बी निकल के आएगा, बी is equal to क्या आएगा बेटा जी, mu naught I upon two pi, और ये अगर आपका डिस्टेंस आपने अगर ए लिया है तो ए लिख सकते हो, अगर मैंने इसको ए ले लिया है ए लिख सकते हो, डी लिया है तो डी लिख सकते हो। मान लो यहाँ पर ए लिया है रेडियस तो यहाँ पर ए हो जाएगा। ये हम निकाल चुके हैं, ठीक है ना। तो अब हम जो है कि, अ, एम्पियर्स, अ, सर्किट लॉ का प्रूफ करेंगे बायोट सेवर्ट से ही।
तो देखो बेटा जी, अगर हम कहें कि भाई जो है ये करंट कहाँ ऊपर की तरफ फ्लो कर रही है, तो जो इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, हमने जो सर्कल बनाया है यही आपका मैग्नेटिक फील्ड है। ये ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स ऐसे ही बनेगी, मतलब आप देखो इधर से लाइन, इधर से करंट निकलती हुई ऐसे जाएगी और यहाँ पर अंदर एंटर करके पीछे से निकल के आएगी। मतलब अगर हम इस पी पॉइंट की बात करें तो पी पॉइंट पे आपको जो करंट है, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड है, वो अंदर एंटर करती हुई दिखाई पड़ेगी, है ना। इस पॉइंट पर क्या है आपको, इस पॉइंट पर आपको ये मैग्नेटिक फील्ड जो है अंदर जाती हुई दिखाएगी और इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड आपको बाहर आती हुई दिखाई पड़ेगी। तो आई थिंक एंटर कर रही है फील्ड और बाहर निकल रही है। ठीक है बेटा जी, ये आपकी एक फील्ड लाइन सी बन गई, ठीक है ना। अब आप चाहते हो बी डॉट डी एल निकालना। मान लो ये आपका, ये जो आपने लूप बनाया है इमेजिनरी, इसको मान लो कि ये क्या है, ये एम्पीरियन लूप ही है। ये जो लूप बनाया है ना आपने, क्योंकि करंट कैरिंग वायर के चारों तरफ हमें लूप बनाना होता है, तो हमने मैग्नेटिक फील्ड को ही लूप मान लिया। मान सकते हैं लूप हमें बनाना है तो फॉर सिंप्लिसिटी क्या है, जो मैग्नेटिक फील्ड बना हुआ है जिस शेप का, वही हमने लूप मान लिया। तो मैं पूछूंगा कि अगर मान लो यहाँ पर जो इसकी लेंथ है, इसकी लेंथ कहाँ जाएगी, इसकी मान लो यहाँ पर, यहाँ हमने जिस पॉइंट पर हमको फील्ड कैलकुलेट करना है वहाँ पर हमने एक छोटा सा एलिमेंट कट किया। अब ये लेंथ जो है जाएगा इनवर्ड, याद रखना ये जो लेंथ आपका कटेगा ना डीएल, वो जाएगा, डीएल जो है इनवर्ड जा रहा है, आपको दिख भी रहा होगा। और क्योंकि देखो थ्री डी में है ना ऐसे रखा हुआ है, तो आपका डीएल छोटा सा एलिमेंट है ना बिल्कुल एंड पर, वो अंदर की तरफ है डीएल, वायर भी अंदर की तरफ होगा ना, तो डीएल जो आपने कट किया हुआ है वो भी अंदर की तरफ है और फील्ड की डायरेक्शन क्या है वो भी अंदर की तरफ है। मतलब डीएल और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल आपका जो है जीरो डिग्री है, यही बेटा ना। तो हम बताइए यहाँ से बी डॉट डी एल निकालते हैं, तो बी वेक्टर बी और डॉट डी एल, और इसको पूरे के पूरे लूप पे इंटीग्रेट करते हैं, क्लोज लूप, इसको कैलकुलेट करते हैं क्या ये म्यू नॉट आई के बराबर आएगा, ये हमारा एम है। तो आपने क्या किया, जिस पॉइंट पर आपको फील्ड निकालना था तो बायो सेवर्ट की हेल्प से आप, हम प्रूफ कर रहे हैं, अभी एप्लीकेशन वाला पार्ट नहीं देख रहे हैं, हम सिंपल प्रूफ कर रहे हैं। तो कि म्यू नॉट आई के बराबर आएगा, एप्लीकेशन वाला पार्ट आएगा तब तो हम आसानी से हम फील्ड को कैलकुलेट करेंगे, लेकिन यहाँ पर प्रूफ करते वक्त ये मान लेंगे कि पी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड हमें पता है कि हम प्रूफ कर रहे हैं ना। तो आपने कहा mu naught I upon two pi ये है, बायो सेवर्ट से आपने इसको जानते हो आप। तो आपने कहा हमें क्या निकालना है, बी डॉट डी एल निकालना है, और क्या है क्लोज लूप में पूरा का पूरा B dot D L mu naught I के बराबर अगर आ गया तो हम प्रूफ कर देंगे। तो आपने कहा कि यहाँ पर बी कहाँ पर है, अब इसको हम इक्वेट, अब देखो बी यहाँ पर आपका आ जाएगा क्या, बी डी एल कॉस ज़ीरो आ जाएगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि आप समझ रहे हो कि क्योंकि डी एल और बी के बीच का एंगल क्या है, जीरो है, क्योंकि अंदर की तरफ डी एल भी है, अंदर की तरफ आपका बी भी है। ठीक है बेटा, तो अब इसको हम कैलकुलेट करते हैं। देखो तो बी को बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि आप क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस जीरो हो जाएगा वन, तो हो जाएगा simple closed integral B into D L. ठीक है बेटा जी, अब देखिए बी को हमने बाहर निकाल लिया। जब बी को आपने बाहर निकाल लिया, क्योंकि बी तो हर पॉइंट पर कांस्टेंट है ना, जितना भी लूप में आप बी बी यहाँ सब लोग हैं ना, जितने भी एलिमेंट सब पे कांस्टेंट आएगा, तो बी को आपने बाहर निकाल लिया। तो बी को अगर आपने बाहर निकाल लिया तो इंटीग्रेशन किसका होगा, क्लोज इंटीग्रल होगा तुम्हारा डी एल, और डी एल होगा आपका टू पाई ए, तो ये हो जाएगा तुम्हारा B into two pi A, और बी की वैल्यू ऑलरेडी निकाल रखे हो आप क्या, तो यह हो जाएगा closed integral B dot D L is equal to B आप निकाल रखे हो mu naught I upon two pi A into two pi A कर दिया आपने। तो यहाँ पर आपका क्या आ गया देखो, closed integral B dot D L is equal to mu naught I आ गया ना। देखो ये प्रूफ हो गया, ये इसका प्रूफ आ गया कि बी डॉट डी एल जब हम क्लोज लूप बना लेंगे तो बी डॉट डी एल करेंगे या क्लोज लूप में उसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपका आ जाएगा म्यू नॉट आई आ जाएगा। आई क्या है, आई वो करंट है जो लूप के अंदर फ्लो कर रही है। तो इस तरीके से क्या है हम चीज़ों को कैलकुलेट करेंगे। इसका प्रूफ हमने देख लिया, कोई डाउट होगा तो बेटा हमने डिस्कस करना, ठीक है ना। अब हम एम्पियर्स का एप्लीकेशन देखेंगे कि एम्पियर सर्किटल लॉ की हेल्प से हम कैसे किसी भी सिस्टम, किसी भी क-, अ, करंट कैरिंग वायर की वजह से जो है फील्ड जो बनेगी, जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है बेटा जी, एम्पियर्स लॉ क्या है और उसका प्रूफ क्या है मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब अगले कॉन्सेप्ट में आते हैं उसके एप्लीकेशन वाले पार्ट पे। अब बेटा देखो, एम्पियर्स आपने ये प्रूफ दिया था तो वो प्रूफ तो हमने कर लिया। अब हमें पढ़ना है application of Ampere circuital law. अब एम्पियर सर्किटल लॉ की हेल्प से हम डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करेंगे। मैं अब तो पहला जो आपका एप्लीकेशन है वो है magnetic field due to long straight wire. ठीक है बेटा जी, तो long straight current carrying wire को आप पहले ही बायो सेवर्ट से कैलकुलेट कर चुके हो, लेकिन हम एम्पियर से भी कैलकुलेट करेंगे। ठीक है ना, जब इसका प्रूफ दे रहे थे तो ऑलरेडी आप यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड को जानते थे कि बायो सेवर्ट से आपने यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड का कैलकुलेशन आपने कर लिया, फिर आपने प्रूफ कर दिया। लेकिन अब जाकर अब यहाँ पर भी, यहाँ पर क्या कर रहे हो, यहाँ पर आपके पास इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर है, इसमें करंट आई फ्लो कर रहा है, और मान लो कोई पॉइंट आपका यहाँ पर है पॉइंट पी, तो इस पॉइंट पी पर आपको मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो आपको तो डायरेक्ट पता है mu naught I upon, mu naught I upon two A होगा। अगर यहाँ से लेकर इसका डिस्टेंस जो है, उस पॉइंट का डिस्टेंस जो है मान लो कि ए है, तो यहाँ पर जो फील्ड होगा वो mu naught I upon two ये होगा, जानते हो, लेकिन वो बायोसेवर्ट से आपने उसको सॉल्व किया हुआ है। अब एम्पियर लॉ की हेल्प से हम निकालेंगे mu naught I upon two pi, mu naught I upon two pi E, ठीक है ना। ये चीज़ हम करने वाले यहाँ पे हैं। तो देखो बेटा जी, आप क्या करोगे, आपको पता है करंट कहाँ फ्लो, अब आपको बनाना होगा पहले एम्पीरियन लूप बनाना होगा। वो एम्पीरियन लूप रैंडम शेप और साइज का हो सकता है, रैंडम शेप का हो सकता है, आपको पता पता मैंने मैंने बताया है। लेकिन आ, हम क्यों रैंडम बनाएंगे? अगर करंट I इसमें फ्लो कर रहा है और आपको पता है कि ये वायर है, तो वायर के चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा, जो लूप बनेगा वो ऐसे बनेगा। देखो क्या ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बनेगा? यस, इस वायर के चारों तरफ अगर आप राइट हैंड थंब का रूल का यूज करो तो मैग्नेटिक फील्ड इसी शेप का बनेगा। तो जिस शेप का मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बना हुआ है उसी को हम लूप क्यों ना मान लें? भाई लूप ही तो बनाना है। तो एम्पीरियन लूप हम कैसा बना लें कि जैसे जै, इस इस वायर के चारों तरफ जो फील्ड लाइंस, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का शेप होगा उसी को हम एम्पीरियन लूप क्लोज लूप मान सकते हैं, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड भी क्या होगी, क्लोज लूप होती है। तो इसी को हमने क्या मान लिया, इसी को हमने मान लिया एम्पीरियन लूप, एम्पीरियन उसको लूप मान लिया हमने। I think मेरी बात आप समझ गए। अब देखो बेटा जी, अब यहाँ पर हमें निकालना क्या है, आपको पता है अगर देखा जाए तो जिस तरीके से शेप आपका बना हुआ है उसमें देखो करंट यहाँ से एंटर करेगी और यहाँ से बाहर निकलेगी। तो यहाँ पर हम बना सकते हैं कि यहाँ पर आ रहा है बाहर की तरफ जा रही है और यहाँ पर जो है करंट एंटर करे अंदर की तरफ जा रही है। और इसी पॉइंट पी पर हमें फील्ड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, क्या होगी फील्ड निकालना हमको है। तो क्या करोगे बेटा जी, यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट कट करोगे, जैसा कि आप करते आए हो। यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट कट करोगे, उसका नाम दोगे डीएल। क्या नाम दोगे, डीएल दोगे। और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, डीएल के अलोंग ही होगी, क्योंकि डीएल जो वायर आपका वो अंदर जा रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड भी आपकी अंदर की तरफ मैं दिखाऊंगा आपको, ये ये डायरेक्शन आपकी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अंदर ही होगी, क्योंकि मैं थोड़ा सा आपको ऊपर दिख रहा है लेकिन ये इनवर्ट डायरेक्शन में है। कहाँ बेटा, ये इनवर्ट डायरेक्शन में है, मतलब डीएल और मैग्नेटिक फील्ड दोनों एक ही डायरेक्शन में है, वो अंदर की तरफ है। ये तो कंफर्म हो गया। तो ये आपका एम्पीरियन लूप है। तो आप देखोगे according to Ampere's law, according to Ampere circuital law क्या होगा बेटा जी, अगर हमने एम्पियर सर्किटल लॉ हमने बनाया तो क्या बनेगा, देखो आप कहते हो कि closed integral B dot DL है ना, क्लोज्ड इंटीग्रल बनेगा आपका B dot DL equal to आपका होना चाहिए म्यू नॉट आई के बराबर, ठीक है ना। तो अब देखिए हमको बी तो कल करना है कैलकुलेट, तो आपको सर यहाँ पर closed integral B into D L into cos zero, क्योंकि बी और डी एल के बीच का जो एंगल है वो जीरो है, क्योंकि बी अंदर की तरफ है, डी एल भी आपका अंदर की तरफ है, और एम्पीरियन लूप आपने बना लिया है, और इस पूरे के पूरे लूप पे आपने पूरा का पूरा बी डॉट डी एल को इंटीग्रेट करना है। तो ये हो जाएगा किसके बराबर, म्यू नॉट आई के बराबर, क्योंकि I current flow कर रही है, लूप के अंदर I current है। अब देखो बेटा जी क्या है, हमें बी कैलकुलेट करना है, तो बी आपका हर पॉइंट पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, लूप के हर जो एम्पीरियन लूप आपने बनाया उसके हर पॉइंट पर फील्ड की वैल्यू सेम है, क्योंकि क्लोज है ना आपका, तो हर वायर से हर पॉइंट का अगर जो आपका ये लूप है, लूप जो है वायर, वायर से हर पॉइंट पर सेम है, लूप का जो हर पॉइंट है वायर से वो सेम डिस्टेंस पे है, ये तो आप जानते हो। तो आपने कहा कॉस जीरो हो जाएगा कितना जी, कॉस जीरो हो जाएगा वन, बी को बाहर निकाल लिया तो आपका बी बाहर आ जाएगा, ये हो गया closed D L mu naught I. ठीक है बेटा जी। अब डी एल को आप कहाँ से कहाँ इंटीग्रेट करना आपको है, जीरो से लेकर के टू पाई ए तक, सरकमफरेंस पूरा का पूरा कितना है, टू पाई ए है, तो आपको होगा कि बी इंटू कहाँ से zero to two pi A into D L is equal to mu naught I, ये तो एम्पियर लॉ ही है, इसका हम यूज कर रहे हैं। तो अब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा B into two pi A is equal to mu naught I. तो बी कितना आ जाएगा बेटा जी, बी आ जाएगा mu naught I upon two pi A. देखो आ गया ना, आ गया। तो एम्पियर सर्किटल लॉ का हम यूज करके हमने क्या किया, इस वायर के चारों तरफ हमने एक क्लोज एम्पीरियन, एम्पीरियन लूप बनाया, वो एम्पीरियन लूप हमने फील्ड को ही मान लिया, जो फील्ड का लूप बना उसको ही मान लिया, क्योंकि हमें वो सिंप्लिसिटी होगी, फॉर सिंप्लिसिटी हमने ऐसा किया। और, और आपको पता है कि जो बी यहाँ पर आपका आया उस बी की डायरेक्शन और डी की डायरेक्शन दोनों सेम है, तो आपका एंगल आपका कॉस जीरो आ जाएगा, और ये आपका म्यू नॉट आई करके हम आगे बढ़े तो लास्ट में जो रिजल्ट हमको मिल गया mu naught I upon two pi A. तो एम्पियर सर्किटल लॉ की हेल्प से हम long straight wire current carrying wire की वजह से किसी ए पॉइंट पर फील्ड की वैल्यू क्या होगी वो हमने निकाल लिया। डायरेक्शन आप जानते हो कि इनवर्ड होगा, वो तो आपको पता ही है। ठीक है बेटा जी, कोई डाउट होगा तो प्लीज हमसे डिस्कस करना। अब हम अगले एप्लीकेशन वाले पार्ट पे हम आ रहे हैं। ठीक है बेटा, अब बेटा देखो इसका जो दूसरा एप्लीकेशन है, पहला हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया कि अगर स्ट्रेट वायर है तो उसकी वजह से किसी पॉइंट पर क्या आपका होगा मैग्नेटिक फील्ड। दूसरा एप्लीकेशन है कि magnetic field due to a current carrying cylinder. ये आपका एक वायर ही है लेकिन थोड़ा थिक है, है ना, थिक वायर ये है ऐसे। हमने करंट जो हमने दिखाया आपको डायरेक्शन, तो आप सिंपल एक वायर पर मान लेना, ये थिक है, ये पूरा का पूरा क्या है, ये पूरा का पूरा वायर, ये सिलेंडर के अंदर ये जो आपका देखो ये पूरा का पूरा वायर ही है लेकिन थोड़ा थिक है, और करंट कहाँ फ्लो कर रही है, ऊपर की तरफ फ्लो कर रही है। ठीक है बेटा जी, तो सबसे पहले अगर मान लो कोई पॉइंट हमने लिया पी, इस पॉइंट पर हम चाहते हैं कि ये सिलेंडर के अंदर जो करंट फ्लो कर रही है, ये सॉलिड सिलेंडर है, इसमें करंट फ्लो कर रही है, अंदर भरा हुआ है, बाहर भरा हुआ, पूरा का पूरा करंट फ्लो कर रही है। तो आपने कहा कि अगर यहाँ पर, अ, मान लो कि, अ, कोई पॉइंट पी है, we want to calculate the magnetic field at point P due to the current carrying cylinder. कैसे निकालेंगे? तो हमें क्या करना होगा, सीधे एम्पियर सर्किटल लॉ की हेल्प लेनी पड़ेगी। पी पॉइंट को रेफरेंस मान करके हमें एम्पीरियन लूप बनाना होगा। तो ये करंट कैसी फ्लो कर रही है ऊपर की तरफ, तो देखो इस करंट की जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होगी वो कैसी होगी। आप थंब रखोगे, अलॉन्ग द करंट रखोगे, आपका जो कर्ल फिंगर है वो क्या है, वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को रिप्रेजेंट कर देगा। और जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनेगी क्लोज लूप में, उसी को हम एम्पीरियन लूप लेके आगे बढ़ देंगे, बढ़ जाएँगे बेटा जी। लेकिन याद रखिए वो एम्पीरियन लूप जो है पॉइंट पी से पास होना चाहिए। तो हम देखो यहाँ पर बना रहे हैं और आपको समझ बात आएगी। देखो मैंने इस पॉइंट को लिया और ये एम्पीरियन लूप आराम से इसको बना सकते हो, इसे बनाते आए हो आप लोग ऐसे। ये गलत हो गया बेटा जी, लूप आपका बनेगा ऐसे, ठीक है बेटा जी, ये एम्पीरियन लूप आपका बन जाएगा। थोड़ा सा इसमें भी मिस्टेक हो रही है, इसको सही करता हूँ मैं। देखो बेटा ये आपका बन गया एम्पीरियन लूप बन गया, यही फील्ड बना हुआ है, नो प्रॉब्लम। ये आपने एम्पीरियन लूप पॉइंट पी पर है, तो यहाँ से जो डिस्टेंस है सेंटर से आप लोगे डिस्टेंस, इसको मान लोगे आपका आर मान लोगे। अब इस पॉइंट पर इस वायर की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो इनवर्ड होगी, आपको पता है इनवर्ड होगी। और ये तो कर लिया आपने। इसके बाद आप क्या करोगे, जिस पॉइंट पर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना होता है उस पॉइंट पर एक स्मॉल एलिमेंट कट करते हो डीएल, और डीएल भी आपका इनवर्ड ही होगा। तो मैग्नेटिक फील्ड बी और डीएल के बीच का जो एंगल होगा वो जीरो होगा। तो आप यहाँ निकाल सकते हो कि यूजिंग एम्पियर सर्किटल लॉ यूज करते हैं बेटा जी, क्या होगा देखो, तो आपको होगा सर क्या हो जाएगा, close integral B dot D L is equal to mu naught into I. इस क्लोज लूप के अंदर जो I current है वो तो पूरा का पूरा आई फ्लो कर रहा है, क्योंकि पूरा का पूरा सिलेंडर इस लूप के अंदर आ गया है। तो जो करंट इन, इन जो इनवर्ड है लूप के वो तो आई ही है। तो आप कहोगे सर कि यहाँ पर हो जाएगा close integral B D L cos zero is equal to mu naught into I. B को आपने बाहर निकाल लिया क्योंकि बी ही तो हमें कैलकुलेट करना है। बाहर क्यों निकाल रहे हो, क्योंकि लूप के हर पॉइंट पर बी सेम होगा, क्योंकि ये आपका सर क्लोज लूप आपका है। तो आपने कहा कि ये सिंपल बन गया, डी एल बन गया, ये इक्वल टू आ गया म्यू नॉट आई आ गया। इसका मतलब ये इसको इंटीग्रेट करेंगे पूरा का पूरा तो आएगा B into two pi A आ जाएगा, is equal to mu naught I आ जाएगा। तो बी क्या आ जाएगा, what is the B, mu naught I upon two pi A. अब देखो ये जो आपका सिलेंड्रिकल वायर है ना, अगर पॉइंट बाहर है और उस पॉइंट पर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो जो सिलेंड्रिकल वायर है वो सिंपल स्ट्रेट वायर की तरह बिहेव करेगा। ये वायर का जो ये जो सिलेंड्रिकल वायर है थिक है ना, थिक हो या चाहे थिन हो, अगर पॉइंट इसके बाहर चला गया तो आपका ये बिहेव एज स्ट्रेट वायर, जो स्ट्रेट वायर में जो रिजल्ट आया था वो इसमें भी आएगा। तो आपने कहा कि ये तो आपका आ गया आउटसाइड, कहाँ आ गया? या आपने बी कहाँ निकाला है? आउटसाइड में, ठीक है ना। I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो। अगर हम इसी पॉइंट को मान लो, अब इसी पॉइंट को हम सरफेस पे लेके चले आए हैं, इस सरफेस पर, यहाँ मान लो लेके चले आए इस सरफेस पर, तो बताइए अब जब इस सरफेस पे लेके आओगे तो ये जो आपका बन जाएगा एम्पीरियन लूप। अब सरफेस पर अगर आ जाओगे तो एम्पीरियन लूप ये बन जाएगा, ऐसे ऐसे ये बनेगा, ठीक है ना। तो बताइए सरफेस पर क्या बनेगा? तो अगर आपने कहा कि बी सरफेस पर निकालना है, magnetic field at the surface निकालना है, तो क्या आएगा? Mu naught I upon two pi, और इसकी जो रेडियस होगी, ये जो रेडियस आपको मान लो अगर आर है तो आर लोगे, है ना बेटा जी, जो भी इसकी रेडियस आप लोगे वही आपको मिलेगी। मान लो रेडियस इसकी आर है तो आप क्या बताओगे सर, यहाँ पर टू पाई आर आ जाएगा, ठीक है ना, टू पाई आर आ जाएगा ये। तो यही आपका है ना जो आपने इस लिया, इसको आपने पूरा का पूरा, ये पूरा का डिस्टेंस आपको यहाँ से लेके यहाँ तक ए था, तो आपने कहा कि simple mu naught I upon two pi A आ गया। ए क्या है? वायर से लेके उस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस है, ठीक है ना। जैसे सरफेस पे आ गए आप, तो सरफेस पर ए किसके बराबर हो गया? सिलेंडर की रेडियस के बराबर हो गया, तो mu naught I upon two pi R, R क्या है? सिलेंडर की रेडियस है। तो सरफेस तक तो ठीक है, सरफेस तक आपका वही स्ट्रेट वायर की तरह वो बिहेव, बिहेव करेगा। लेकिन अगर आपका पॉइंट इन साइड आ गया, अब हम बात करते हैं, मान लीजिए आपका सेकंड पॉइंट हो गया ना, ये आपका बी आउट हो गया, अगर हम बी इन की बात करें, बी इन साइड की बात करें, तब क्या होगा? तो वो क्वेश्चन मार्क आप कैसे निकालेंगे, बी इन साइड क्या होगा? तो आप क्या करोगे, हमारे पास ये सिलेंडर देखो, अब देखो हमारा पॉइंट यहाँ पर पी आ गया इन साइड, तो अगर इन साइड इस पॉइंट पे निकालना है तो आपको यहाँ पर एक बनाना पड़ेगा क्लोज लूप बिल्कुल, और ये मान लो यहाँ से लेके यहाँ तक जो डिस्टेंस आपने लिया इसको ए ले लिया है ना, क्योंकि रेडियस आपने आर लिया हुआ है। देखो जो यहाँ पर थियरी हमने दिया हुआ है इसमें सिंपल हमने बाहर आर लिया है, तो डरने की बात नहीं है बेटा जी, ठीक है बेटा जी। सिर्फ डिस्टेंस को आप कभी आर कभी ए ले सकते हो। तो हमने जो बाहर लिया है, है ना, उसको हम ए को वेरी करा रहे हैं, इसकी रेडियस को हमने आर माना हुआ है। तो अगर इसकी रेडियस को हमने आर मान लिया है, स्मॉल are मान लिया, तो उसी हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे। तो आपने कहा पी पॉइंट है तो ये आपका यहाँ आ जाएगा, इस पर बनाएंगे हम क्या है, एम्पीरियन लूप, ऐसे बनाएंगे ऐसे। अब इस लूप के अंदर जो करंट फ्लो कर रही है क्या वो आई ही फ्लो कर रही है? आप कहोगे सर नहीं, आई तो पूरा का पूरा फ्लो, अब इतने पार्ट को कर, इतने छोटे से पार्ट में जो करंट फ्लो कर रही है उसको निकालना होगा आपको, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले निकालना होगा कि आई एनक्लोज कितना है। तो सबसे पहले इस वाले केस में निकालोगे कि आई जो एनक्लोज्ड है वो कितना है, ठीक है ना। तो कैसे निकालोगे, टोटल करंट, टोटल करंट कितनी है बेटा जी, आई है अपॉन ठीक है बेटा जी, तो कितने, अ, क्रॉस सेक्शन से निकल रही है वो, pi R square, sorry pi R square होगा, ये इसका रेडियस आर है, ये पूरा का पूरा कितना है, ये सरफेस एरिया कितनी है पूरा का पाई आर स्क्वायर है, पूरा का पूरा नहीं है। इस पाई आर स्क्वायर से पूरे से पूरे, पूरे यहाँ से लेके यहाँ तक जो करंट जा रही है ऊपर वो कितना है, कितना सरफेस ले रही है, पाई आर स्क्वायर ले रही है। तो ये क्या आ गया, total current per unit area आ गई है ना, total current per unit area आ गई बेटा जी। तो बताइए इतने छोटी सी एरिया में कितनी करंट फ्लो कर रही है, तो इसमें किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, पाई इंटू ए स्क्वायर से, इस वाले में से। तो इस वाले में से जो करंट यहाँ से पास हो रही है, ऐसे जो करंट इसमें से पास हो रही है छोटी सी एरिया में से जो करंट निकल रही है वो कितना है, I upon pi R square into pi A square. ठीक है बेटा जी, अगर ये आपको समझ में आ गई बात तो सिंपल लगा देते हैं हम लोग, क्या है, अ, एम्पियर सर्किटल लॉ लगाते हैं। तो क्या होगा, B dot D L is equal to mu naught into I enclosed, है ना। तो ये सिंपल आपका बी इंटू एल ही होगा, आपको पता है। ये कितना होगा, बी, बी बाहर आ जाएगा, डी एल को इंटीग्रेट करेंगे तो आ जाएगा टू पाई ए आ जाएगा बेटा जी, है ना। पूरा का पूरा इस पर अगर लेंगे टू पाई ए आएगा, इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, mu naught into what is the two I total current upon pi R square into pi A square. तो पाई से पाई ए कट जाएगा, ठीक है बेटा जी। अब ये नीचे आ जाएगा तो बी कितना आ जाएगा बेटा, देखो बी आ जाएगा म्यू नॉट आई अपॉन बेटा जी R square into A square, ये टू पाई ए, ए से यहाँ ए कट गया तो आप कहोगे सर जो बी इन साइड आया वो कितना आ गया, म्यू नॉट आई, है ना, mu naught I A upon two pi R square, ठीक है ना, टू पाई आर स्क्वायर. तो I think इस बात को आप समझ रहे हो बेटा जी मैं क्या बोल रहा हूँ, mu naught I into A upon two pi R square. तो ये इन साइड इसको याद रखो तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। जहाँ पर स्मॉल आर क्या है, रेडियस ऑफ द सिलेंडर है, और ए क्या है, सिलेंडर के सेंटर से उस पॉइंट का डिस्टेंस है जहाँ पर हमको मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है। तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपको एक्सप्लेन किए, और, अ, आप यहाँ पर, अ, ग्राफ भी बना सकते हो। ग्राफ कैसे बना सकते हो, देखो ये आपका मान लो डिस्टेंस आपका ए है, इधर आपका क्या है, फील्ड आपकी बी है, और, अ, इन जब आप सेंटर पे हो तो फील्ड आपकी जीरो होगी, स्ट्रेट लाइन जाएगी, और फिर जैसे ही सरफेस पे पहुंचोगे तो फील्ड मैक्सिमम होगी और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला से गिरती जाएगी ऐसी है। तो आप कहोगे सर ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि यहाँ पर आपने कहा कि यहाँ पर बी प्रोपोर्शनल टू ए है और यहाँ पर B proportional to one upon ए है। ठीक है बेटा जी, तो इस तरीके से आप चीज़ों को रिप्रेजेंट करोगे, ये इसका ग्राफ मिल गया। अगर किसी बच्चे को कोई डाउट होगा तो डिस्कस करेगा बेटा जी। अब अगली वीडियो में हम अगले कॉन्सेप्ट को डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है बेटा जी, I think मेरी बात आप समझ गए और नोटेशन को लेकर डरना मत आप, बस कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो आप आराम से इसको, इस कैलकुलेशन को कर ले जाओगे। ठीक है बेटा जी, थैंक यू।